बिहार समस्तीपुर से देखिए रिपोर्ट जितेंद्र कुमार की। विद्यालय परिसर में जल जमाव के बीच छात्र छात्रा पढ़ने को मजबूर, विद्यालय के कई कमरे भी जर्जर। शिक्षा व्यवस्था में बेहतर सुधार को लेकर इन दोनों शिक्षा विभाग के पदाधिकारी कई विद्यालयों का निरीक्षण कर रहे हैं। आज भी ऐसे विद्यालय आपको गांव में देखने को मिल जाया करेंगे जहां सुविधा के अभाव में छात्र छात्राएं काफी परेशानियों से गुजर कर पठन पाठन करने को मजबूर रहती है। जी हां, एक ऐसा ही विद्यालय रोसड़ा के एरौत गांव में है। राजकीय मध्य विद्यालय एरौत परिसर में वारिस के बाद कई दिनों से विद्यालय परिसर में जल जमाव की स्थिति बनी हुई है। हालत इतना खराब है कि दूषित पानी विद्यालय के कक्षा में भी देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ विद्यालय के कई कमरे भी जर्जर है। ऊपर में खपड़े का छप्पर होने के कारण वर्षा के दौरान बारिश का पानी गिरता रहता है। जल जमाव के बीच रसोईया हाथों में मध्यान्ह भोजन के दौरान खाने का सामान लेकर इधर से उधर बच्चों के खिलाने के लिए आते जाते आप तस्वीर में देख सकते हैं। विद्यालय के छात्र इन सभी परेशानियों से गुजर कर रोज पढ़ने आया करती है, लेकिन विभाग के लोग इस परेशानियों से निजात दिलाने को लेकर अब तक कोई ठोस कदम नहीं उठा पाए हैं। बारिश के समय में जल जमाव के कारण बच्चों का पठन पाठन आए दिन प्रभावित रहता है। विद्यालय के शिक्षकों ने बताया कि इस राजकीय मध्य विद्यालय एरौत में करीब 610 छात्र छात्रा नामांकित है। आठ कमरों में विद्यालय संचालित हो रहा है, जिसमें चार वर्ग कक्ष पक्का निर्मित और चार वर्ग कक्ष खपरैल का है। जर्जर खपरैल भवन का ऊपरी हिस्सा टूटकर गिरने की कगार पर है। आए दिन ऊपर से खपड़ा गिरने कारण छात्र छात्रा समेत शिक्षक लोग चोटिल हो चुके हैं। विद्यालय में मुकम्मल व्यवस्था नहीं रहने के कारण नामांकित छात्र छात्राओं की उपस्थिति भी कम रहता है। शिक्षकों ने बताया कि इस मध्य विद्यालय एरौत में कक्षा एक से आठ तक का वर्ग संचालन होता है, जिसमें सिर्फ एक ही क्लास के लिए बेंच डेस्क है और सभी वर्ग में बच्चे बोरा पर बैठकर पढ़ाई करते हैं। विद्यालय की खिड़की के गेट भी क्षतिग्रस्त स्थिति में है। इधर विद्यालय के छात्र छात्राओं ने बताया कि विद्यालय परिसर व कक्षा में जल जमाव के कारण उन्हें पढ़ाई करने में काफी दिक्कतें होती है। विद्यालय परिसर में जल जमाव बढ़ने से वर्ग में आए दिन जहरीले बिच्छू सहित अन्य कीड़े मकोड़े मंडराते रहते हैं। कभी कभार सांप भी दिखाई देता है। विद्यालय में हुए जल जमाव को लेकर प्रभारी प्रधानाध्यापक नारायण झा ने बताया कि विद्यालय में चार दीवारी नहीं होने के कारण बारिश के दौरान बगल में बना गड्ढा पानी से भर जाता है। पानी ज्यादा होने पर वही पानी विद्यालय परिसर होते हुए वर्ग कक्षा तक पहुंच जाता है, जिसके कारण बच्चों की पढ़ाई प्रभावित होता रहता है। इस समस्या को लेकर कई बार प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी समेत जिले के वरीय पदाधिकारी को सूचना दे चुके हैं। विद्यालय परिसर में दूषित पानी जमा रहने कारण बच्चों की पढ़ाई के साथ साथ मध्यान्ह भोजन भी प्रभावित रहता है। पास के मंदिर परिसर में लगे चापाकल से शुद्ध पानी लाकर मध्यान्ह भोजन और बच्चों के पीने का पानी उपयोग किया जाता है। इधर इस मामले को लेकर रोसड़ा प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी अखिलेश कुमार से पूछे जाने पर उन्होंने बताया कि विद्यालय में जल जमाव की समस्या को लेकर जानकारी मिला है। जल जमाव की स्थिति को देखते हुए राजकीय मध्य विद्यालय एरौत को बगल के उत्क्रमित मध्य विद्यालय कन्या एरौत में शिफ्ट करने को लेकर पत्र निर्गत किया जा रहा है।
जल जमाव है और मैंने एप्लीकेशन जो है एस डी ओ साहब बी डी ओ साहब और बी ओ साहब सभी को दिया है। बी ओ साहब तीन दिन पहले आए थे, देख करके पूरे गए हैं, लेकिन अभी तक कोई दिशा निर्देश हम लोगों को नहीं मिला है। पानी की समस्या है, पेशाब करने की समस्या है। पानी बगल के मंदिर से हम लोग पाइप के द्वारा लाते हैं और मध्याह्न भोजन बनवाते हैं। अब बच्चा वही पानी पीता है, यहाँ से पानी में भी पूरी गंदगी निकलती है। पूरे ही जो पानी जल जमाव है ना, यही पानी ट्यूबवेल में आ रहा है, नल में आ रहा है। और बच्चे जो है क्लास में भी एक फीट डेढ़ फीट पानी बह रहा है। सब जगह बहुत दिक्कत है पूरा।
बेहतर रहेगा इस दोनों की।
बैठने दीजिए नीचे पहले बैठने।
बैठ जाओ सब बैठ जाओ सब बैठ जाओ। अरे अरे अरे।